नमस्कार, Lunar Astro में आपका स्वागत है। आज की जो टॉपिक है वो है कम्युनिकेशंस मैनेजर। लाइफ में अगर कभी भी कुछ अच्छा करना हो, आपकी जो भी परिस्थिति आज की डेट में हो, आप इस लेक्चर को पूरा सुनना। आपकी कोई भी परिस्थिति रही हो, आप किसी भी परिस्थिति में आज की डेट में हो, आज की डेट में आपका बिजनेस नहीं चल रहा हो, मैरिज लाइफ का प्रॉब्लम हो, बच्चों से परेशानी हो, जो भी आपके आसपास जो भी घटित हो रहा है, जो भी आपकी प्रेजेंट कंडीशन है, आप इस पूरे वीडियोस के अंदर बहुत सारे रेमेडीज मैं बताता हुआ चलूंगा, बहुत सारे लाइफस्टाइल चेंजेस बताता हुआ चलूंगा, वो रिजल्ट्स देते हैं। आप प्रैक्टिस करना स्टार्ट कीजिए। तीन महीने का कोर्स है, तीन महीने आपको ही करना है, कोई स्टोन नहीं है, कोई और रेमेडी नहीं है, बहुत सिंपल से रेमेडीज हैं, लाइफस्टाइल चेंजेस हैं, आपको करने हैं। आप कर लीजिए और आपकी लाइफ में जो भी प्रॉब्लम है ना, note it down for today, वो आप आज नोट डाउन कीजिए, तीन महीने के अंदर ख़त्म है, आपको ही करने से ख़त्म है। तो थर्ड हाउस ना कम्युनिकेशन मैनेजर है, थर्ड हाउस सबकॉन्शियस ब्रेन है। जिनको ये नहीं पता स्टूडेंट्स को अब तक कि थर्ड हाउस कहाँ पे होता है, कैसे होता है, कैसे देखते हैं, फ्री कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वो कोर्स करके आइए, ये लेक्चर समझ में बहुत अच्छे तरीके से आएगा। So third house communications manager बना रहा है। थर्ड हाउस सबकॉन्शियस ब्रेन है। थर्ड हाउस हमारे आसपास का एनवायरनमेंट है। हमारे आसपास जितनी भी चीज़ें, ध्यान से देखिएगा, आपके आसपास जितनी भी चीज़ें, जितने भी लोग, जो भी परिस्थिति है, उसके जिम्मेदार सिर्फ आप हैं। जब इंसान किसी और को दोष देता है अपनी किसी गलती के लिए, अपनी किसी परिस्थिति के लिए, इसका मतलब यह है आप एस्केप करना चाहते हैं अपनी गलतियों की वजह से। आपकी लाइफ में जब भी कोई ट्रबल आए, उसको सॉल्व करने का लॉन्ग टर्म में सबसे अच्छा तरीका ये है कि आप ये सोचिए कि मैंने कहाँ गलती करी है और मैं कहाँ पे आके इम्प्रूव कर सकता हूँ, ऐसा क्या कर सकता हूँ कि ये आगे से रिपीट नहीं होगा किसी और के साथ। रिलेशनशिप में इशू है, बच्चों के साथ इशू है, बिजनेस का प्रॉब्लम चल रहा है, मनी मैटर्स इशू है, इन सब का जो जड़ है ना, प्रॉब्लम का जो मूल है ना, वो आपके अंदर है। थर्ड हाउस, थर्ड हाउस ना रीबॉर्न होने का हाउस भी है। एट्थ हाउस में डेथ है, थर्ड हाउस के अंदर इंसान रीबॉर्न होता है। एक वीडियो है rituals of third house, pending karma of third house, वो एक बार देखिएगा, आज से दो साल पहले का भी पढ़ाया था। एट्थ हाउस के अंदर डेथ है, थर्ड हाउस के अंदर इंसान रीबॉर्न होके वापस आता है कि यहां से पैदा होता है। तो ये एंट्री गेटवे है तीसरा घर, और जहां पे जो भी घर एंट्री गेटवे बनता है, इसका मतलब ये है वहां पर ना आप बहुत सारी चीज़ें कैरी कर कर लेकर आते हो। जैसे कि मैं कई बार बहुत अच्छे सिंगर्स को जो कि राग गाते हैं उनको सुनता हूँ, तो मेरे को लगता है कि ये ना ईश्वर ही दे सकता है, ऊपर से गला ना ऐसा ईश्वर देकर भेजता है कई लोगों को कि आप गा सकते हो।
क्योंकि तीसरा घर में ना बहुत सारे आपके जितने भी स्किल्स है ना, अगर आप पास्ट लाइफ में जो भी कर रहे होंगे, आप अच्छे क्रिकेटर रहे होंगे, आप अच्छे स्पोर्ट्स खेलते होंगे, डांसर होंगे, ज्योतिष अच्छा करते होंगे, कोई बिजनेस स्किल आपने एक्यूमुलेट कर लिया होगा, जो कुछ भी करा होगा ना, वो तीसरे घर से देखना है कि ये तीसरे घर में ये चीज़ आपको देके भेजी जाएगी। जो भी स्किल प्रैक्टिस कर रहे होंगे वो आठवें घर से मृत्यु होने के बाद भी कैरी हुआ है, क्योंकि कुछ साधनाएं ना जब तक पूरी नहीं होती वो तीसरे घर में मिलती है। जब तीसरा घर परिपक्व हो जाता है तो वो पांचवें घर में चला जाता है। तो जो इन बिटवीन होते हैं, इन ट्रांजिट होते हैं, तीसरा घर बोला गया यात्रा का है, छोटी यात्राओं का घर। आप इसको छोटी यात्राओं का घर समझ सकते हैं। आप इसको ये समझ सकते हैं कि जो काम मैं कर रहा था, जिस काम के मैं प्रोसेस में था, वो अभी पूरा नहीं हुआ, इसलिए ये तीसरा घर मिला। जो भी चीज़ आपको इस लाइफ में सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है, जो आपको बहुत नेचुरली आएगी, जैसे कुछ लोग होते हैं ना, बच्चे होते हैं, वो मैथ्स उनको नेचुरली आता है, किसी को क्रिकेट खेलना नेचुरल बहुत नेचुरल आता है, गाना गाना बहुत नेचुरल आता है, उनको ज़्यादा सिखाना नहीं पड़ता, एक दो चीज़ें सिखाओ हो जाता है। किसी कई लोग, कई स्टूडेंट्स इतने अच्छे होते हैं, वो ज्योतिष की ना दस बारह क्लासेस में ही बहुत अच्छा कर जाते हैं। और इसके अंदर ऐसा नहीं है कि मेरे सिखाने से कुछ हो रहा है, वो उनका पुण्य है, सीखते हुए आ रहे थे, मैंने सिर्फ ट्रिगर कर दिया होगा कहीं, लेकिन वो उनका पुण्य वहां से वहां पे था थर्ड हाउस के अंदर, वो प्रैक्टिस करते हुए आ रहे थे, आधे ज्योतिषी बन चुके थे, अभी वो पूरे बनने की प्रक्रिया में है। थर्ड हाउस ना अभाग्य का हाउस है, नाइन्थ हाउस भाग्य है, थर्ड हाउस अभाग्य है। अभाग्य में क्या होता है ना कि कई बार ना स्टूडेंट्स पूछते हैं कि क्या मेरा एग्जाम क्लियर होगा, कई बार स्टूडेंट्स ये पूछते हैं कि क्या मैं इस कंपटीशन के अंदर क्लियर कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा। थर्ड हाउस ना प्रैक्टिस से बनता है कि आपने कितना प्रैक्टिस किया है, इसलिए फ्री विल का हाउस है, आपकी चॉइसेस का हाउस, इसलिए डुअलिटी है, चॉइस है ना आपके हाथ में। तो जो लोग ये बोलते हैं ना कि ज्योतिष में फिर कि फ्री विल कहाँ है, यहाँ पे फ्री विल है। जितने भी शनि और बुध के घर हैं, थ्री सिक्स टेन इलेवन, बुध और शनि दोनों को न्यूट्रल इसलिए बोला गया क्योंकि दोनों के दोनों के अंदर फ्री विल है। आप जो कर्म कर रहे हैं, आप जैसी मेहनत कर रहे हैं, आप जो चॉइसेस ले रहे हैं, पिकअप कर रहे हैं, ये आपके हाथ में है। उसके बाद आप ये नहीं कह सकते कि मेरे को चांस नहीं मिला, मैंने मेहनत नहीं, आपने मेहनत नहीं करी, इसकी वजह से आपका भाग्योदय नहीं है। थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व ये सारे के सारे डुअल हाउसेस हैं, ऑप्शनल हैं, आपकी मर्जी है आप कौन सा धर्म लेना चाहते हैं।
आप मुक्ति का रास्ता कहाँ से चाहते हैं, मोक्ष बारहवां घर। आप मेहनत करना चाहते हैं, नहीं करना चाहते हैं, छठा घर। आप कैसे लड़ना चाहते हैं, आप छठे घर के अंदर कैसे कंट्रोल लाएंगे, आपके पास ही आप सब कुछ ऑप्शनल है। तीसरा घर ना, वहां से शुरुआत है। आप जैसे लोगों के साथ बैठते हैं, आपके आसपास का एनवायरनमेंट तीसरा घर है। आपका घर जहां पर, इसको बोलते हैं ना पड़ोस, नेबरहुड, तीसरा घर बोला गया। आप कैसे नेबरहुड में रह रहे हैं, आपका पुण्य तीसरे घर का फलित होगा तो क्या मिलेगा? मतलब तीसरे घर का मालिक अगर अच्छा बैठ जाए क्या मिलेगा? कि आपको किताबें अच्छी मिलेंगी पढ़ने को, दोस्त अच्छे मिलेंगे। सिबलिंग्स कौन है? जो आपके साथ लड़ाई झगड़े में आपका साथ देते हैं, आपके साथ खड़े रहते हैं, आपको अच्छा गाइडेंस देते हैं। ये सारा का सारा पुण्य तीसरे घर का जब फलित होता है तो आपको अच्छा पड़ोस मिलता है, अच्छा एनवायरनमेंट मिलता है। कई बार क्या होता है, आपका फोर्थ हाउस बहुत अच्छा होता है, आपके घर अंदर से बहुत अच्छा है, पड़ोसी खराब है, घर के सामने कचरा डाला हुआ है, थर्ड हाउस खराब है। तो तीसरा घर जो है ना, वो सही में पुण्य से मिलता है। आप जो भी प्रैक्टिस करते हुए आ रहे थे, आपका जिनके के साथ कर्म रह गया था, वो तीसरे घर का मालिक उस जगह जाके बैठेगा। तीसरे घर का मालिक लगन में है, आपको हर काम अकेले करना है। इस इंसान के अंदर कॉन्फिडेंस बहुत होता है। ऐसा व्यक्ति का पड़ोसी कैसा होगा कि वो बहुत मार्शियन एनर्जी के साथ होगा, वो हमेशा अनअवेलेबल रहेगा। तीसरे घर का मालिक लगन में, एनवायरनमेंट अच्छा नहीं मिलेगा आसपास का। आपको फायदा जरूर देगा पड़ोसी, लेकिन ना आपका देख लीजिए पड़ोस ऐसा रहेगा कि या तो सूना रहेगा, वीराना रहेगा, आबाद नहीं हो पाएगा तीसरे घर का मालिक लगन में, क्योंकि आप सेटल नहीं हो पाते एक जगह पे। ऐसा व्यक्ति ना के बंदे के अंदर स्किल्स बहुत अच्छे होते हैं, मतलब ऐसे व्यक्ति एक्टर्स, सिंगर्स, परफॉर्मर्स बहुत अच्छे बन सकते हैं, क्योंकि कॉन्फिडेंस की बहुत ज्यादा, कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा होता है। थर्ड हाउस जब सेकंड हाउस में चला जाएगा तो इंसान क्या प्रैक्टिस करते हुए आ रहा था, देखिए कॉन्फिडेंस लगन में था तो इसलिए है क्योंकि वो पर्सनालिटी है, वो प्रैक्टिस करते हुए आ रहे होगे, इसलिए वहां पर आपको ना पर्सनालिटी में, अपनी बॉडी पे, फिजिकल बॉडी में बहुत क्लैरिटी के साथ दिख जाएगा सबको कि ये व्यक्ति का कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा है। Hand eye coordination third house देता है। सबकॉन्शियसली जो आप काम करते हैं, मतलब आप 90% लाइफ ना सबकॉन्शियसली जीते हैं। आप गाड़ी चलाते वक्त, पेस्ट करते वक्त, नहाते वक्त आप ना कॉन्शियस में नहीं होते। आप कभी भी देखिएगा ये सब कुछ सबकॉन्शियसली होता है, और इसलिए ना चेतना जो है वो धीरे होती जाती है, क्योंकि आप हर काम बहुत सिस्टमैटिक तरीके से कर रहे हो। उसी तरीके से ना तीसरा घर जो है ना, लेकिन वो स्किल का है। कई लोगों को की पर्सनालिटी में है कि वो एक्टिंग बहुत नेचुरली करते हैं, अब तीसरे घर का मालिक देख लीजिएगा कौन होगा यहाँ पे, वो जिस तरीके का प्लांट है, लाइक अगर जुपिटर है ना तीसरे घर का मालिक और लगन में बैठा है, तो उस इंसान का ना जो ये ज्ञान देना चालू करेगा बहुत सबकॉन्शियस से निकलेगा। तीसरे घर का मालिक शनि है तो देख लीजिएगा मशीनरीज ठीक करते वक्त, वेट उठाते वक्त, बॉडी बिल्डिंग करते वक्त, इसका नेचुरल हैबिट है ये सब काम करना। तीसरे घर का मालिक अगर मंगल है तो ये व्यक्ति बोलता है कि मेरी आवाज ही ऐसी, मैं डराता नहीं हूँ किसी को, निकल जाती है मेरी आवाज ऐसे तेज, क्योंकि मंगल लगन में बैठे है तीसरे घर का मालिक होके। थर्ड हाउस ना थायराइड है, और पता है थायराइड का सबसे अच्छा इलाज मैं बोलता हूँ कि कुछ ना करने की कला सीखी है, खाली बैठ के, मतलब थायराइड ठीक करना हो ना इंसान को, कोई भी ऐसे हॉबी पकड़िए जो ब्रेनलेस हो, गार्डनिंग हो गया, सिंगिंग हो गया, अंधेरे रूम में बैठ के अपनी सारी शक्ति एकत्रित करके, जो कि मेडिटेशन के अंदर लोग करते हैं, मेडिटेशन में आप यही करते हैं ना कि अपना सारा ऊर्जा अलग-अलग जगहों से खींच के अपने अंदर लाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि ना आप अपने आप को जीवन दे रहे हैं। जब जीवन चालू होता है तो, जब जीवन खत्म होने वाला होता है तो इंसान अपनी सारी ऊर्जा एकत्रित करता है और बीज बना लेता है, फिर वही बीज ना तीसरे घर में आता है। और जो लोग ये प्रक्रिया लगातार करते हैं ध्यान के अंदर, ओशो की एक बुक है the book of secrets, orange colour की बुक है, इतनी मोटी सी, उसमें 112 टेक्निक्स हैं मेडिटेशन की, उनमें से ये एक टेक्निक है कि आप लगातार 2-3 महीने 4 महीने ये प्रैक्टिस कीजिए कि अपनी सारी ऊर्जा अपने अंदर खींचिए और सिर्फ एक बिंदु पे फोकस रखिए। त्राटक भी इसके थ्रू कर सकते हैं, त्राटक के थ्रू, ध्यान के थ्रू। फाउंडेशन क्या है कि सारी ऊर्जा हर जगह से खींच के, जब आपकी ऊर्जा बहुत जगह पे डिवाइडेड होती है ना, तो आपके कोई भी काम नहीं होता लाइफ के अंदर, क्योंकि आप 10 जगह डिवाइडेड हो, आपकी एनर्जी एक जगह फोकस नहीं। लेकिन जब आपका एनर्जी एक जगह फोकस होगी ना, आप जो सोचते हो वो हो जाता है। थर्ड हाउस में सबकॉन्शियस ब्रेन, कुछ लोग बोलते हैं मैं सोचता हूँ हो जाता है, वो इसलिए हो पाता है क्योंकि ऊर्जा उनकी उस दिन फोकस्ड होती है किसी एक चिन्ह पे। तो जितने भी चिन्ह हैं, जैसे कि जो कि ओम का चिन्ह है, स्वास्तिक है, इस सारे के सारे आपकी अटेंशन लेने के लिए हैं। और जब आप ये प्रैक्टिस कर रहे होंगे उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे आपको लगेगा कि सडनली ना आपकी ऊर्जा बढ़ रही है। तो थर्ड हाउस का मालिक जब सेकंड हाउस में आ रहा है तो कौन सा पुण्य है कि ये ना प्रतिकूल स्थिति है, ये अच्छी, अच्छा कॉम्बिनेशन है थर्ड हाउस का मालिक सेकंड हाउस में। क्योंकि अब आप देखिएगा कि आपका जो थर्ड हाउस है ना, वो आपको प्रैक्टिस क्या करना है, थर्ड हाउस प्रैक्टिस करवाता है, तो सेकंड हाउस से रिलेटेड जितनी भी चीजें हैं वो प्रैक्टिस करवाएगा।
वो परिवार के अंदर आपको उलझा के रखेगा। वो आपको चैलेंजेस कहाँ देगा? परिवार में देगा, क्योंकि जितने आपके चैलेंज आते हैं ना, उतना ज्यादा आप लेवल्स ऑफ द गेम है लाइफ के अंदर। तो ये लेवल ऑफ द गेम कौन देता है? थर्ड हाउस ला के देगा, और कोई नहीं देगा। सेकेंड हाउस के अंदर है थर्ड हाउस का मालिक, तो एक प्रॉब्लम सॉल्व करोगे परिवार की, दूसरा प्रॉब्लम आएगा, दूसरा करोगे तीसरा आएगा, ये लेवल्स बढ़ते चले जाएंगे। पैसे का परेशानी एक के बाद एक आता जाएगा। ठीक करने के लिए क्या करना है? थर्ड हाउस का मालिक सेकेंड हाउस में है, तो आपको ना लगातार फाइनेंस पढ़ना है, फाइनेंस सीखना है। ऐसे लोग बैंकिंग में बहुत अच्छे होते हैं, इन्वेस्टमेंट्स में बहुत अच्छे होते हैं, कॉन्टैक्ट्स फैमिली के अंदर पैसे कमाने के थ्रू कैसे करना है कर लेते हैं। थर्ड हाउस, थर्ड, थर्ड हाउस का मालिक तीसरे घर में ट्रेडिंग बहुत अच्छा देता है। अपना पैसा लगाए बिना, लगाए बिना दूसरों को पैसे को इस्तेमाल करके पैसा कमाना, थर्ड हाउस का मालिक तीसरे घर में। ट्रेडिंग, कम्युनिकेशंस, चीजों को अलाइन करना, दो लोगों को मिलवाना, ये सारा का सारा काम तीसरे घर वालों का। IT वालों को बहुत मिलता है तीसरे घर का मालिक तीसरे घर में, जो लोग डेटा साइंस में होते हैं, क्योंकि वो डेटा ऑर्गेनाइज कर रहे होते हैं, डेटा स्ट्रक्चरिंग कर रहे होते हैं। अगर मरकरी मिल जाए तो। मेरे को एक चार्ट याद है कि मैं बोल रहा कि आप ना अपना कैरी करते हैं पास, पास्ट लाइफ से, तो एक चार्ट में ना थर्ड हाउस जो का मालिक तीसरे घर में ही बैठा था और वो प्लैनेट सैटर्न था। अब वो सैटर्न ना जब तीसरे घर में बैठा है, इनको ना naturally haunting stories, because Rahu का एस्पेक्ट है, जो डरावनी स्टोरीज है वो नेचुरली लिखनी आ गई। ये सुनाती, मतलब ये बोलते हैं कि जब मैं छोटा था तब से ही मैं भूतों की कहानियां लिखता था। शनि एंड राहु तीसरा घर, बहुत नेचुरल आया, किसी ने सिखाया नहीं। यहीं पे अगर बृहस्पति होता तो वो पॉजिटिव एटीट्यूड ले आता। आप अपना लाइफ को अच्छा बनाना चाहते हैं ना, अपना तीसरा घर सुधार लीजिए। और वो कैसे सुधरता है कि आपका थॉट प्रोसेस क्या है आपके सामने ना। देखो तीसरा घर चैलेंज देगा, जैसे अगर दूसरे घर में आ रहा है तो किसका चैलेंज दे रहा है? फैमिली का दे रहा है। तीसरा घर लगन में जा रहा है, किसका चैलेंज दे रहा है? कि वो आपको अपनी बॉडी का चैलेंज दे रहा है, आपका सेल्फ डेवलपमेंट का। ऐसा व्यक्ति तीसरे घर का मालिक लगन में होगा ना, सीखना नहीं छोड़ता। तीसरे घर का मालिक चौथे घर में होम एनवायरनमेंट एक्सट्रीमली ट्रबल मिलता है, चैलेंज है, प्रॉपर्टी लूज कर देगा, प्रॉपर्टी रिलेटेड दिक्कतें आती हैं तीसरे घर का मालिक चौथे घर में। अब वो चौथे घर में ना एक जगह स्टेबल होना है और परिवार बसाना, अपनी अपनी फैमिली बनाना इस बंदे के लिए चैलेंज है, अपने परिवार के अंदर रहना चैलेंज है। अब अगर आपको ये चैलेंज हटाना है तो आपका संपर्क ऐसे लोगों के साथ होना चाहिए जो परिवार के बारे में आपसे अच्छा जानते हैं। आप जब बुक्स पढ़ते हैं ना तो बुक्स बेसिकली थॉट प्रोसेस ट्रेन कर देती हैं। आप जब राग सुनते हो ना तीसरे घर में, तो वो भी आपको ट्रेन कर देते हैं। तो जो मैं आपको थायराइड बोल रहा था ना कि थायराइड का प्रॉब्लम सॉल्व करना है, उसके लिए अपनी ऊर्जा एक जगह एकत्रित कीजिए, ध्यान कीजिए, मेडिटेशन कीजिए, गार्डनिंग कीजिए। ये जो ब्लैंक होना है ना एक पर्टिकुलर टाइम पे, जीरो होना है, इसको मैं बोलता हूँ अभाग्य का घर है। ये with the terms of practice आता है। जब आप गाते हैं ना आप खो जाते हैं, जब आप सुनते हैं कुछ बहुत अच्छा आप खो जाते हैं। वो जीरो स्टेट जब तक आप नहीं लेकर आएंगे, जब तक आप अपनी सारी ऊर्जा एक जगह पे फोकस नहीं करेंगे, तब तक ना तीसरा घर चैलेंज बना रहेगा। आप किसी काम को करने में इतना खो जाइए, किसी भी एक हॉबी को, और आप देख लीजिएगा जो जो लोग जीनियस होते हैं ना, वो सुबह कुछ और काम करते हैं। सुबह हो सकता है डेटा साइंटिस्ट हो, सुबह हो सकता है वो डॉक्टर्स हो, इंजीनियर्स हो, लॉयर्स हो, शाम को ना उनका हॉबी कुछ और होता है, क्योंकि वो जो हॉबी है ना वो उनको बहुत हेल्प करता है अपनी ऊर्जा को फोकस करने में। एप्पल का डिजाइन स्टीव जॉब्स बोलते हैं कि वो इतना अच्छा इसलिए है क्योंकि मैंने कैलीग्राफी सीखी, अटेंशन टू डिटेल आ गया। तो आप जो भी काम कर रहे हो अपनी हॉबी को मत छोड़िएगा। उस हॉबी को करते वक्त आप इतना खो जाइए कि आपको कुछ और ध्यान न रहे। थर्ड हाउस का मालिक जब पांचवें घर में आता है, ऐसा व्यक्ति सबकॉन्शियसली बहुत, मतलब ऐसे व्यक्ति को आंसर आता हो नहीं आता हो एग्जाम के अंदर, लिख अच्छा पाता है। एडवाइजेस नेचुरली ना उसके मुंह से एडवाइजेस निकलती चली जाती हैं कि ये ले जाओ वो ले जाओ, ये एडवाइस अच्छी है। वो पांचवें घर ना उसका विजन ना चाहते हुए भी अच्छा है और बहुत नेचुरली निकलता है। लेकिन चैलेंज कहाँ पे आएगा? चैलेंज आएगा बच्चों में, चैलेंज आएगा पोजीशन को होल्ड करने में, क्योंकि ना प्रैक्टिस तो करा नहीं है पोजीशन में बैठने का, लेकिन बैठना है, सडनली चैलेंज है, तो बहुत ही जर्क नी जर्क रिएक्शंस आएंगे। तो ऐसे लोगों के साथ बैठिए जो आपको मैनेजमेंट सिखाएं। मैं आपको बता रहा हूं कि कभी भी ऐसे लोगों के साथ बैठना जिनकी लाइफ की परेशानियां आपके जैसी नहीं है, उनका सोच विचार, उनका पैटर्न उस लेवल का नहीं है, तो उन लोगों के साथ मत बैठिए। जैसे कि ना एक बुक है, मैंने रिकमेंड भी किया था, कितने गाजी आए कितने गाजी गए। उस बुक के अंदर एक चैप्टर है उदयपुर का, ये लेफ्टिनेंट जनरल के जे एस ढिल्लों ने लिखी है, बहुत अच्छी बुकों में से एक से एक है। तो इस चैप्टर के अंदर ना एक उनका ट्रांसफर उदयपुर हो रहा होता है, और उदयपुर जाते वक्त वो सब बहुत यंग यंग पूरे के पूरी पलटन होती है, तो वो बहुत एक्साइटेड होती है कि उदयपुर जाने को मिलेगा अब नया, और वो भी ऐसे स्टेशन से जो कि रिमोट फास्ट स्टेशन से उदयपुर जैसी सिटी में जाने को मिलेगा, तो हमको ना अभी कुछ नया शहर देखने को मिलेगा। तो सबके सब बहुत खुश हैं। पर उनके जो कुक होते हैं वो वापस आते हैं उदयपुर से आके उनकी तैयारी वैयारियां करके और बोलते हैं कि साहब वहाँ तो बहुत बुरा हाल है उदयपुर में तो। और सबके सब सोचते हैं ऐसा क्या है उदयपुर के अंदर कि ये बोल रहे हैं कि बहुत बुरा हाल है, हम तो बहुत एक्साइटेड थे उदयपुर जाएंगे। तो बोलते हैं क्या बुरा हाल है? तो बोलते हैं कि सर वहाँ पे तो ना आलू भी दो रुपये किलो बिक रहे हैं।
तो देखिए दो अलग अलग लोगों की अलग अलग रिक्वायरमेंट्स हैं, अलग अलग परेशानियां। किसी को आलू दो रुपए किलो महंगा लग रहा है वहां पे और वो बोल रहे हैं कि वो बहुत बुरा है, इसलिए वो शहर अच्छा नहीं है। तो जब कभी भी आपको कोई इंफॉर्मेशन मिले, थर्ड हाउस, जब आपको कोई बोले ये व्यक्ति बेकार है, जब आपको कोई ये व्यक्ति जब आपको कोई ये बोले ना कि वो शहर अच्छा नहीं है, वो गांव अच्छा नहीं है, वो घर अच्छा नहीं है, वो कोर्स अच्छा नहीं है, ये अच्छा नहीं है, वो इंसान एक्चुअली अपने पॉइंट ऑफ व्यू से, अपनी समझ से उसको जो वो चाहिए था वो नहीं मिला, इसलिए वो कहता है कि वो बेकार है। बहुत सिंपल। क्योंकि ना जो इंसान का लाइफ का प्रॉब्लम आपके जैसा नहीं है, वो जिंदगी में आपकी परेशानियां नहीं समझ पाएगा। उसका सोचने का तरीका और आपके सोचने के तरीके में जमीन आसमान का अंतर होगा। इसलिए ऐसे लोगों के साथ मत बैठिए जो कि आपके प्रॉब्लम, जिन्होंने आपके ऐसी प्रॉब्लम्स नहीं फेस की। मैं अभी कुछ दिन पहले एक सुपरवाइजर से बात कर रहा था और मैं उसको ये समझा रहा था कि किस तरीके से ना ये पर्टिकुलर प्रोजेक्ट किया जाएगा, क्योंकि मैंने वो प्रोजेक्ट करा हुआ है, मैं वो करके आया आठ दस साल, मैं उसकी प्रॉब्लम समझता हूँ कहाँ पे आके अटकेगा। पर जिसने कभी भी वो प्रोजेक्ट उस कंडीशन में नहीं करा, वो जिंदगी में ना आपको एडवाइस नहीं दे सकता। तो थर्ड हाउस फिफ्थ हाउस में हो, जिनके बच्चे ऑलरेडी पढ़ चुके हैं और वो ऑलरेडी सेटल्ड आउट हैं, वो नहीं समझेगा नए चैलेंज को। मैं देखता हूँ कि जिन लोगों की शादी नहीं होती ना, उनके बच्चे नहीं होते, वो सबसे अच्छी सलाहें देते हैं बच्चे कैसे पालने, ये ऐसा नहीं करना चाहिए, दो थप्पड़ मारने चाहिए, ऐसा कर लेना चाहिए। मैं कहता हूँ कि रुक जाइए, आने दीजिए, आपके बच्चे आएंगे तब देखते हैं। और आप जब सही में बच्चे को समझाते हैं ना अपने तरीके से, वो चैलेंज है आपके सामने, third house, third lord fifth house, आपने अपने बच्चे को समझाना है, आपको चाइल्ड साइकोलॉजी पढ़नी पड़ेगी, सीखिए चाइल्ड साइकोलॉजी। मैं बोल रहा हूँ जिस दिन आप चाइल्ड साइकोलॉजी सीख लेंगे ना, 3rd Lord fifth house, जिस दिन आप उगता हुआ सूरज देखना चालू कर देंगे 3rd Lord fifth house, उस दिन आपको फिफ्थ हाउस से रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी ठीक होने चालू हो जाएंगे। 3rd Lord sixth house में अच्छा कॉम्बिनेशन नहीं है, बहुत मेहनत करवाता है, चैलेंजेस लगातार इस व्यक्ति को तो लड़ना सीखना है। मतलब कुछ लोग होते हैं ना, वो कहते हैं कि जब लड़ाई ना हो तो मजा ही नहीं आ रहा, कुछ ना कुछ तो होता रहना चाहिए लाइफ के अंदर। 3rd Lord sixth house है, ड्राइविंग के लिए गाड़ी बाहर निकालेंगे और कहीं ना कहीं जरूर स्क्रैच लगा के आएंगे। 3rd Lord driving का भी कारक है, आप कितनी स्मूथ ड्राइविंग करते हैं। 3rd Lord twelfth house में आपसे ड्राइविंग बहुत डिफिकल्ट काम। 3rd Lord लगन में है, आपने गाड़ी हमेशा आगे भगानी है। थर्ड सिक्स्थ में है, आपने मारने ही कटे इधर उधर उधर उधर, आपने हमेशा शॉर्टकट चूज करना है। शॉर्टकट सिक्स्थ हाउस है, आपने हमेशा नैरो वेट्स में से जाना है। तो ये जो 3rd Lord sixth house में ना, फिर आपको ये गलती सामने वाले की है, 3rd Lord six house में ट्रबल्स देगा आपको, डेप्ट्स का, उधार कहाँ से लेना है, किससे लेना है, लोन कैसे लेना है। मैं बता रहा हूँ 3rd Lord अगर खराब हो ना किसी का, 3rd Lord six house में हो, ऐसे व्यक्ति को सब पता होता है लोन्स के बारे में, और ऐसे व्यक्ति को लोन्स की वजह से ही कि इसको लोन दिलवा दिया, उसका गारंटर बन गया, इसके कहने पे उसको पैसा दिलवा दिया, ये सारी गलतियां 3rd Lord six house वाले करते हैं। आप देख लीजिएगा जब भी इनकी दशाएं चलेंगी इस व्यक्ति को परेशानी यहां से है कि कोई प्लांट सिक्स हाउस में बैठा है, थर्ड हाउस का लॉर्ड है, जुपिटर है तो बैंक गारंटी लेके बैठा है, मरकरी है तो दोस्तों से उधार दिलवाया है, राहु है तो कोई पैसा लेके भाग गया है। तो मेरे को कोई कहता ना कि यहाँ पे पैसा इन्वेस्ट करना है या वो करना है, मैं कहता हूँ, मैं पहले बोलता हूँ तो अपना थर्ड हाउस दिखाओ जरा, कहाँ पे पैसा इन्वेस्ट करवाना चाहते हो आप। 3rd Lord six house में है, राहु केतु का मैलेफिक इन्फ्लुएंस है, पैसा लेके भागेगा इस दशा के अंदर। 3rd Lord seventh house में ऐसा व्यक्ति को फादर से बहुत ट्रबल रहता है, फॉरेन ट्रैवल जरूर होगा, एक ब्रदर फॉरेन में सेटल होता है। अच्छा, 3rd Lord six house में ना ऐसे घर, ऐसे व्यक्ति के घर में एक व्यक्ति डॉक्टर या डॉक्टर या लॉयर आपको जरूर मिल जाएगा। और अगर मार्शियन एटीट्यूड है तो आपको कोई ना कोई आर्मी, आर्मी या पुलिस बैकग्राउंड से मिलेगा। प्लांट देख लेना, उस प्लानट का ट्रबल अगर जुपिटर है तो बैंकिंग में मिलेगा, मरकरी है तो आपको लोन्स में मिल जाएगा, वकील मिल जाएगा। तो उस हिसाब से साइन और एनर्जी, प्लांट का एनर्जी मिक्स करके निकाल लेना। 3rd Lord seventh house में एक व्यक्ति फॉरेन में, एक सिबलिंग फॉरेन में आके जरूर सेटल होता है। थर्ड जब सेवेंथ में आ जाता है ना, ऐसा व्यक्ति के लिए शादी के बाद चैलेंजेस आने चालू होते हैं। शादी तक बहुत अच्छा है, लेकिन रिलेशनशिप बनाना, पार्टनरशिप मेंटेन करना चैलेंज है, क्योंकि ये व्यक्ति की जुबान और सोचने का तरीका इसको पार्टनर्स के साथ नहीं रहने देगा। आपको ऐसे व्यक्तियों से दूर रहना है जो आपके दिमाग में लगातार डाउट्स क्रिएट करते हो पार्टनरशिप्स को रिलेटेड, क्योंकि पार्टनर्स ना भरोसे पे काम करते हैं, क्वेश्चन नहीं होता, दिन कहे तो दिन, रात कहे तो रात, यही पार्टनरशिप्स है। जो पार्टनर आपको क्वेश्चन करने लग जाए, आपको ये बताने लग जाए कि ये गलत है, ये गलत है, वो पार्टनरशिप्स है ही नहीं। मेरे को किसी ने उस दिन बहुत अच्छी बात बताई कि बोली कि मैंने बोला यार इसमें ना नुकसान होगा, जरूर होगा, 110% है। उन्होंने मेरे को बोला कि जब फायदे में साथ है तो नुकसान में भी साथ है। आज तक हमने जब कोई काम करा तो हमने ये थोड़ी पूछा कि इसमें फायदा होगा, जब फायदे में नहीं पूछा तो नुकसान में भी नहीं पूछा, कोई परेशानी नहीं। सी ये पार्टनरशिप्स है। 3rd Lord seventh house में प्रॉब्लम करेगा पार्टनर्स को लेके। और ना अगर इसमें थर्ड जरूरत से ज्यादा ताकतवर हो जाए।
तो सेम सेक्स मैरिज का ट्रबल आता है। ठीक है, 3rd Lord 7th house में, 3rd Lord 8th house में ऐसा व्यक्ति खुद अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मारता हुआ अपने सारे टैलेंट्स को डिस्ट्रॉय करता है धीरे धीरे, क्योंकि उसके ऊपर कोई ना कोई आपदा विपदा जरूर आ रही होती है। 3rd Lord जब 8th house में हो, ऐसे व्यक्ति को बहुत सावधान होना चाहिए कि उसकी लाइफ के अंदर मेजर ट्रबल्स ले आएंगे, क्योंकि उसकी लाइफ से लोग जा रहे हैं। तो उसका स्किल, जैसे एक ना क्रिकेटर वो स्टेट का भी खेले और उसके बाद खेल नहीं पाए, रीजन बीइंग is कि फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी इतनी बढ़ गई, फादर का सडन डेथ हो गया। अब ये कॉम्बिनेशन ऐसा है कि फादर का सडन डेथ हुआ, इस व्यक्ति को देश छोड़ना पड़ा, दूसरी जगह गया, वहां पे आके काउंटी खेला, लेकिन ना वो वहां पे आके कब डाउन हो गया। डेथ की वजह से करियर का ट्रबल है। जिसका जितना हॉबीज है ना, जिसका जितना लर्निंग है, वो किसी ना किसी मेजर ट्रांसफॉर्मेशन की, सिर्फ डेथ नहीं है, जगह चेंज हो गया, कोई एकदम सडनली एक ऐसी आपदा आई किसको बोलने लगा कि यार मेरे को छोड़ना पड़ रहा है, सब कुछ करेगा लेकिन वो इवेंचुअली रिजल्ट नहीं दे रहा। 3rd Lord 9th house में ये व्यक्ति को श्लोक नेचुरली आएंगे, ज्ञान नेचुरली आ जाता है। क्यों? थर्ड का भाग्य का मालिक भाग्य में आके बैठ गए, तो उसको बोलते हैं ना कि करने कुछ गए थे, कर कुछ हो कुछ और गया। एग्जैक्टली वैसा लाइफ पैटर्न है। 3rd Lord 9th house, चालू कुछ और करते हैं, हो कुछ हो जाता, हो कुछ और जाता है, क्योंकि वो कहते हैं ना कि वो बस बैट घुमाया था, चक्का लगे। ये 3rd Lord 9th house का कहानी है जिंदगी का। फादर के साथ ट्रबल है, फादर जैसे जैसे व्यक्ति बड़ा होता है इसके फादर डाउन आते जाते हैं, इसके बॉसेस, आप देखें ना, ये व्यक्ति कोई कंपनी ज्वाइन करता है, इसके बॉसेस का डाउनफॉल चालू हो जाएगा 3rd Lord 9th house में। ऐसे ऐसे व्यक्ति के ब्रदर, एक ब्रदर को फॉरेन से बहुत अच्छा इनकम मिलता है, मैरिड लाइफ खराब रहेगी एक सिबलिंग की, एक सिबलिंग की मैरिड लाइफ बिल्कुल, क्योंकि वो थर्ड हाउस सिबलिंग है ना, सिबलिंग का मैरिड लाइफ खराब जाएगा। लव मैरिज हो सकता, मोस्ट लाइकली 90% लव मैरिज है, अगर कोई कॉम्बिनेशन उसको नेगेट नहीं करता तो। 3rd Lord 9th house के अंदर, 3rd Lord 10th house में हो, ऐसा व्यक्ति, ये बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन, मतलब जो आपका हॉबी है उसी को आपने अपना प्रोफेशन बनाया। और ऐसे लोग ना अपनी दुनिया में रहते हैं, मतलब इनका अपना स्टाइल है। एक राइटर है, उनका है 3rd Lord 10th house, Aries ascendant Mercury 10th house, बहुत अच्छे राइटर है मतलब, लेकिन ना उनका आप पैटर्न भी देखेंगे लाइफ का, तो वो अपनी ही दुनिया के अंदर। 3rd Lord 11th house में बहुत मेहनत करनी पड़ती है तब जाके पैसा आता है। और लगातार ना इस व्यक्ति का जितना भी एफर्ट्स है वो ये है कि मेरे को क्या मिलेगा।
हालांकि ये जो कॉम्बिनेशन है ना कि इंसान कितना भी वो, क्योंकि वो मेरे को क्या मिलेगा ना, इसके पीछे का रीजन समझिएगा कि क्योंकि इस व्यक्ति को इतने लोगों ने प्रॉमिस करके मुकरे होते हैं, इसको ना भरोसा किसी की बात पे नहीं होता। 3rd Lord 11th house में, 3rd Lord जब भी 11th house में हो, ऐसे व्यक्ति को बहुत सोच समझ के अपने दोस्तों के ऊपर भरोसा करना चाहिए। और स्लीपिंग पार्टनर किसी भी बिजनेस के अंदर 3rd Lord 11th house sleeping partners बनाता है। स्लीपिंग पार्टनर्स मतलब कि बिजनेस के अंदर इन्वेस्ट किया and then you set back. ये जो कॉम्बिनेशन है ना, ऐसे व्यक्ति को बहुत बार धोखा मिलता है। कभी भी बिना देखे खुद बिजनेस किए बिना किसी के ऊपर पैसे की उम्मीद रखना बेवकूफी है। 3rd Lord 12th house में लॉस ऑफ टैलेंट है। कितने चार्ट्स के अंदर ये देखा गया कि मतलब एक चार्ट था जब मैं कंसल्टेशन की रीडिंग कर रहा था, करियर रीडिंग कर रहा था, तो एक कपल था यूएस के अंदर, उन्होंने बोला कि मेरे वाइफ का जॉब चला गया, अभी जॉब दोबारा कब मिलेगा। तो चार्ट के अंदर 3rd Lord 12th house and वो कॉम्बिनेशन इस तरीके से बन रहा था। मैंने उनसे पूछा कि क्या आपकी वाइफ को और कोई ऐसा स्किल आता है जो वो पहले प्रैक्टिस करती थी और उन्होंने छोड़ दिया जॉब के लिए? तो उन्होंने बोला कि हाँ, वो ना भरतनाट्यम की बहुत अच्छी डांसर थी। तो उन्होंने कि हाँ, उनको बोलिए जॉब ना देख, छोड़, जॉब नहीं देखना अभी, उनका यही स्किल दोबारा से वो होगा और वो इसी के थ्रू पैसे भी कमाएंगी। तो देखिए कई बार ना हमारा स्किल्स खत्म हो जाते हैं 3rd Lord 12th house में, क्योंकि ये ना अच्छा कॉम्बिनेशन नहीं है। वो आप सोचिए आपने कितना सारा प्रैक्टिस करा और आपको बोला जा रहा है कि भूल जाइए। मरकरी कहाँ डेबिलिटेड है? पाइसेस में। कि आपका किया हुआ जितना भी प्रैक्टिस है वो सब का सब आपको भूल जाना पड़ेगा। और इसके अंदर एक कॉम्बिनेशन और बताता हूं। जब कभी 3rd Lord Pisces में हो, पाइसेस भूलने का साइन है, पर वो पांचवें घर में है, तो जब आपका बेटा पैदा होगा या बच्चे पैदा होंगे, बेटी पैदा होगी, उसके बाद से आपका वो स्किल दोबारा से जाग जाएगा। ध्यान से सुनेगा, 3rd Lord 5th house में है, पाइसेस में, इसका मतलब मतलब सैटर्न 5th house Pisces में है। इसका कॉम्बिनेशन का डेप्थ समझेगा कि एक व्यक्ति है जिसको पैदा हुआ है और श्राप के साथ पैदा हुआ है कि आपको अपने पास्ट लाइफ का स्किल याद ही नहीं रहेगा, आपको हल्का हल्का याद आएगा, फिर आप भूल जाओगे। आपको इंटरेस्ट होगा, फिर आपको लगेगा कि इसको परस्यू कैसे करना है, क्योंकि एक चीज है इंटरेस्ट होना, मेरा इंटरेस्ट किस चीज में है, पर दूसरी चीज है कि क्या उस इंटरेस्ट को करने के लिए आपको सही एनवायरनमेंट मिलता है। वो तब मिलेगा जब आपके घर में कोई बेटा या बेटी पैदा होगी, आप बाप बनेंगे, 5th house, तब उसके बाद से आपका जो पास्ट लाइफ का भूला हुआ स्किल है सडनली याद आ जाएगा।
सेवेंथ हाउस में तो शादी के बाद आएगा, नाइन्थ हाउस में तो कोई ना कोई ऐसा कोई गुरु कोई व्यक्ति मिलेगा, वो ट्रिगर कर देगा और आपको ना बहुत सारी चीजें जो आपको संभाल के जिसके अंदर रखा था वो सारा का सारा वापस आ जाएगा। 3rd Lord 10th house में हो, काम करते करते विद इन दी प्रोफेशन, या तो आपका प्रोफेशन बन जाएगा वो, या विद इन दी प्रोफेशन लिखते लिखते आपको बहुत सारे ऐसे कॉम्बिनेशंस आपके साथ होंगे। ड्यूरिंग दी ट्रैवल ऐसा होगा कि आपको कोई व्यक्ति मिलेगा 3rd Lord 10th house में और वो आपके अंदर कुछ ऐसा ट्रिगर कर देगा कि आपका प्रोफेशन बदल जाएगा। कितने सारे ऐसे लोग देखे मैंने कि जो बोलते हैं कि हाँ मैं यहाँ पे ट्रैवल के लिए गया था, वहां पे मेरे को व्यक्ति मिला, उसने उसके मिलने की वजह से मेरा प्रोफेशन उसका चेंज हो गया। जब कभी भी तीसरे घर के अंदर परेशानी होती है, मैं सबको बोलता हूँ कि आपका 3rd Lord जहां पर भी बैठा है वहां पर जरूर एक बार हो आइए। जैसे 3rd Lord 5th house में बैठा है, धर्म स्थान है, बच्चों के घर हैं, ऑर्फनेज भी बनता है, जहाँ बहुत सारे बच्चे रहते हों, जहाँ पे आप के घर में दिया जलाया जाता हो, 3rd Lord 5th house में दिया जलाइए उस पर्टिकुलर देवी देवता के सामने, आपको ना सडनली वो स्किल बेटर होता चला जाएगा। आपका सोचने का तरीका बहुत सबसे ज्यादा क्रिटिकल है, आप क्या सोचते हैं। आप अगर कुछ ऐसा नहीं सोच पाते, आपका पॉजिटिव थिंकिंग नहीं है, जब आपके सामने चैलेंज आया तो जानवरों के सामने चैलेंज होता है ना, तो वो क्या करते हैं, वो लड़ना चालू कर देते हैं। मनुष्यों के सामने आता है तो डिपेंडिंग ऑन मनुष्य की प्रकृति कैसी है, वो उस चैलेंज को उसी तरीके से लेता है। तो जो लोग बहुत हाई लेवल पे राइज अप हो जाते हैं वो हर चैलेंज को देखते हैं और कहते हैं कि ठीक है, इस चैलेंज को तो ये तो अपॉर्चुनिटी है, मेहनत करनी है, मेहनत करेंगे आगे निकल जाएंगे। आप ना कभी भी मेहनत से मत घबराइए। मेहनत से जो लोग घबराते हैं थर्ड हाउस, उनका ही भाग्य ना उदय नहीं होता। मेहनत से तो कुछ नहीं करवाएगा ना, 3rd Lord कहीं पे भी जाएगा, मेहनत और चैलेंजेस देगा। आप उसके बारे में इतना पढ़ लीजिए, इतनी चीजें इकट्ठी कर लीजिए कि आपको चैलेंज ही छोटा लगने लग जाए। उसका फिर आपके सामने नया चैलेंज आएगा, लेकिन हर बार आपका लेवल भी तो ऊपर जा रहा है और वो बाकी लोग पीछे छूट रहे हैं। और पता है इसके अंदर कमाल की बात क्या है कि जब आप बाकी लोगों को पीछे छोड़ते हैं ना, तो एक टाइम पर आके आप अकेले हो जाते हैं, क्योंकि आपकी प्रॉब्लम कोई और समझ ही नहीं सकता। आप अगर अपने काम में इतने ज्यादा मशगूल हैं, इतने ज्यादा खो गए हैं, फिर आप ना अपने आप किसी को समझा भी नहीं पाओगे। आप बोलोगे हाँ यार कोई कुछ है प्रॉब्लम है।
उसको समझने के लिए किसी और को कई बार उस लेवल तक आना पड़ेगा। तो 3rd Lord के अंदर बेस्ट वे इज मेडिटेशन। अपनी सारी ऊर्जा को एकत्रित कीजिए और उस जीरो स्टेट में जाइए। अगर इसका थ्रू आप नहीं जा पाते तो किसी और तरीके से जाइए, जैसे कि अगर 9th हाउस में है तो आप मंदिर जरूर जाइए, 10th हाउस में है तो आप डेली ना काम पे डिसिप्लिन जरूर लेके आइए और लिखना चालू कीजिए अपने वर्क में, वर्क पे, वर्क प्लेस के बारे में। थर्ड हाउस, 3rd Lord 11th हाउस में है तो अपने जितने भी बिजनेस में आपने इन्वेस्ट किया है वहां पे रेगुलरली विजिट कीजिए, अपने सारे फ्रेंड्स से, कजन से बेस टच कीजिए और साथ-साथ में ये देखिए कि मेरे को अपना फायदा कहाँ पे मिल सकता है। बिना सोचे समझे किसी पे विश्वास नहीं करना। 3rd Lord 12th हाउस में है, आइसोलेशन में जाने का कोशिश कीजिए। आप जितना आइसोलेशन में जाएंगे ना उतना ज्यादा आपका स्किल डेवलप होता जाएगा। 3rd लॉर्ड लगन में है, एक्सरसाइज आपको ही करना है सुबह उठ के, या जुपिटर है तो चैरिटी आपको ही करनी है। वो प्लैनेट का सिग्निफिकेशन देख लीजिए, कौन सा प्लैनेट थर्ड हाउस का मालिक है, कहाँ बैठा है, क्या कॉम्बिनेशन बनता है, उसका रेमेडी बनाइए। तो ये था आज का लेक्चर थर्ड हाउस के ऊपर। नेक्स्ट लेक्चर करेंगे fourth house, fourth lord different houses में। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।